Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस चैनल पे। तो आज का अपना टॉपिक है कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि वो उनको अकेलापन महसूस होता है और उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी में वो बात नहीं है जो बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में है, या उनका फ्रेंड सर्कल नहीं है बहुत ज़्यादा, या उनको बहुत ज़्यादा लोग लाइक नहीं करते, तो वो अकेले अकेले रहते हैं। बहुत सारे लोग जिनका कोई फ्रेंड सर्कल नहीं है या कोई स्पेशल पर्सन नहीं उनकी लाइफ में, कोई स्पेशल पर्सन नहीं जो उनकी बहुत केयर करे, और उनको नीड है स्पेशल लोगों की या एक गुड फ्रेंड सर्कल की। तो बहुत सारे लोगों को वाला पार्ट लगता होगा। और सेकंड चीज़ है कि कई बार जब हम अच्छा नहीं करते तो हम अवॉइड करते लोगों को, हम ट्राई करते हैं कि लोगों से दूर रहे, हम हम अपना अपना डिस्टेंस थोड़ा सा बनाते हैं कि लोगों से बात करने में मज़ा नहीं आता है, क्योंकि हमारे फ्रेंड सर्कल में बहुत सारे लोग कुछ कुछ अच्छा कर लिए तो बार बार पूछते तुम क्या कर रहे हो, तो हम अवॉइड करते हैं, हम हम इग्नोर करते हैं, हम व्हाट्सअप के मैसेज ग्रुप में रिप्लाई करने से भागते हैं, लोगों के मैसेज देखते लेकिन रिप्लाई नहीं करते, फेसबुक में लोगों का प्रोफाइल देखते लेकिन वहाँ पे कमेंट्स नहीं करते, कॉन्ग्रेचुलेसन भी नहीं लिखते। तो बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में ये वाला पार्ट मेरे को लगता है रहता होगा, और और बहुत ही बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में वैलिड पॉइंट भी है, क्योंकि जब हम अच्छा नहीं करते तो कुछ मन नहीं करता। एक्चुअली सच बात भी ये है कि हमारा मन नहीं करता है बहुत लोगों के साथ मिलने का, बात करने का। क्या बात करें, क्वेश्चन ये है कि क्या बात करें, कितना एक्टिंग करे हंसने का और कितना एक्टिंग करे कि लाइफ is good. और तो ये टफ होता है मेरे अकॉर्डिंग, तो ये टफ होता है। और बहुत सारे लोग एक्टिंग भी नहीं कर पाते, और जो लोग एक्टिंग नहीं कर पाते वो अवॉइड करते लोगों से और धीरे धीरे डिस्टेंस बनाना चालू करते हैं। इसलिए बहुत सारे लोग एक इंजीनियरिंग कॉलेज तक पढ़ते पढ़ते तक बहुत उनके माइंड में फ्रीडम थी, बहुत इंजॉय था, बहुत अलग माइंड सेटअप था, लेकिन धीरे धीरे समय बीतते गया और उनका माइंड सेटअप चेंज होते गया, उनकी फ्रेंडशिप कम होती गई, फेसबुक में उनके पोस्ट कम होते गए, सोशल मीडिया से सोशल मीडिया में ज़रूर रहते लेकिन वहाँ पे वो कुछ पोस्ट नहीं करते और बहुत ज़्यादा लोगों को मैसेज नहीं करते या बहुत ज़्यादा लोगों को कॉल नहीं करते, कोई कॉल करता है तो उसको पिक नहीं करते। ऐसे बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी हो सकती है। ये सब चीज़ें जो है ये एक Depression का पहला स्टेप है। सर क्यों ना हो Depression, क्वेश्चन है कि सर ये क्यों ना हो Depression, जब ज़िंदगी में कुछ अच्छा ही नहीं तो सर Depression का पहला स्टेप हो चाहे सेकंड स्टेप हो चाहे लास्ट स्टेप हो, सर ये तो रहेगा ना। मतलब आप ही बताइए कि क्या करे, मतलब कितना एक्टिंग करे हैप्पी रहने का, ज़बरदस्ती सोशल मीडिया में कुछ भी पोस्ट करे, फेसबुक में पोस्ट करे, अपना कुछ डीप कुछ पिक विक लेके ऐसा कुछ सेल्फी वेल्फी लेके डाले। सर जब ज़िंदगी में कुछ अच्छा ही नहीं लग रहा है तो क्या ही पोस्ट करे और क्या ही किसी फ्रेंड से क्या बात करे सर। ना कोई स्पेशल पर्सन है लाइफ में, ना कुछ गुड फील फैक्टर रहा है, तो कैसे करे, आप ही बताइए।
मैं बोलता हूँ कि ठीक है, मैं जानता हूँ कि ये आसान नहीं है, ये सच में आसान नहीं है। जब टफ टाइम होता है तो ये आसान नहीं होता है, क्योंकि हम लोगों को रिप्लाई नहीं करना चाहते, अवॉइड करना चाहते, रिलेटिव्स के घर नहीं जाते, मैरिज में हम नहीं जाना चाहते, लोगों से थोड़ा सा कन्नी काटते हैं, लोगों से मिलना नहीं चाहते, रिलेटिव से मिलना नहीं चाहते। हमको डर लगता है कोई पूछ ना ले कि क्या कर रहे हो बेटा या बेटी, क्या कर रहे हो आप। और अगर कोई गर्ल है तो फिर तो लोग शादी की बात करते हैं, वैसे भी आपका कुछ होते नहीं रहा तो आप मैरिज कर लो। तो लोगों को लगता है कि लास्ट बस एक ही बता है, शादी कर लो। मतलब शादी कर लो मतलब क्या, ज़िंदगी इसलिए थोड़ी हुई है कि सिर्फ शादी करने के लिए थोड़ी पैदा हुए। तो बॉयज़ में तो चलो ये वाला पॉइंट थोड़ा जल्दी नहीं आता है, तीस बत्तीस साल का जब तक ना हो व्यक्ति, बत्तीस साल का ना हो तब तक एकदम बहुत फोकस नहीं करता। गर्ल्स में से अगर किसी का जॉब वॉब ना लगे तो तेईस चौबीस पच्चीस में लोग बोलना चालू कर देते कि ठीक है मतलब शादी कर दो आप, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी कम। लेकिन जिस टाइप से दुनिया बढ़ रही है, आपको आप किसी को लगता है कि अगर वो मेंटली हैप्पी नहीं है तो वो शादी करके भी हैप्पी नहीं हो सकता। यकीन मानिए शादी करके हैप्पी नहीं हो सकता। जो अपना पार्टनर होगा उसको वो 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 फीलिंग कनेक्टेड नहीं होगी, क्योंकि आपको बार बार फेलियर वाला पार्ट लगेगा तो आसान नहीं होगा सच में। और एक ज़िंदगी अच्छा जीने का मतलब ज़रूर है कि आपको कुछ गेन करना जरूरी है, कुछ तो सम, कुछ तो गेन करना जरूरी है। आप जॉब करने के बाद जॉब छोड़ दो is different, लेकिन कुछ गेन करना जरूरी है। तो आ, सर ये तो प्रॉब्लम हो गई, सॉल्यूशंस क्या है? मैं इसको मानता हूँ कि ऐसा नहीं कि मेरे पास कोई बेस्ट सॉल्यूशन है, लेकिन मैं इसको मानता हूँ कि आ, ये वो टाइम होता है जहाँ पे आप अपने आप से बात करते हो। Depression वाला पार्ट तो नो डाउट थोड़ा सा स्टार्ट हो चुका रहता है, अपने आप से आप बात करते हो। तो मैं बोलता हूँ कि जब आप लोगों से लोगों से बात नहीं करते हो, इग्नोर करते हो, तो आप आप आप, आप अच्छे से कट ऑफ कर दो, सोशल मीडिया से कट ऑफ कर दो, आप अपने पे फोकस करो। आपका जो वीकनेस है, आपको लगता है कि आपका प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं है, आपको लगता है कि आपकी स्मार्टनेस में कमी है, आपको लगता है कि मेरा टेक्निकल वीक है, आपको लगता है कि मैं अपनी बातों को नहीं रख पाता हूँ, जो जो जोन आपका वीक है ना उसमें काम करो। कोई व्यक्ति कैसा भी दिखता है वो स्मार्ट बन सकता है अगर वो अपने आप पे काम करेगा तो। उसके बातों में वजन आ सकता है, उसको देखना होगा कि वो कैसे वजन आएगा। उसको लगता है कि मेरा टेक्निकल अच्छा नहीं है तो जबरदस्त जान लगा के अपना एफर्ट करे। उसको लगता है कि मेरे को कोई जॉब चाहिए, या उसको कोई लगता है कि उसको जॉब करना है, या उसको लगता है कि मैं एमटेक करने के साथ साथ सर अपनी लाइफ को कैरी करना चाहता हूँ, प्रिपरेशन भी करते रहूंगा, जॉब भी करते रहूंगा। आप एक आपको लगता है कि ज़्यादा Depression हो रहा है तो आप दस हज़ार बारह हज़ार की जॉब ज्वाइन कर लो, छः घंटे की आठ घंटे की चलेगा। लेकिन लेकिन कई बार जब बहुत ज़्यादा जब आप जब आप अकेले रहते हो ना तो आपकी कोई हेल्प नहीं करता, और Depression वाला पार्ट ज़्यादा हावी नहीं होना चाहिए। अगर Depression वाला पार्ट ज़्यादा हावी हो गया तो वो आपको डिस्ट्रॉय भी कर सकता है, तो Depression वाला पार्ट हावी ना हो। तो नो डाउट ये अपने आप से बात करने का एक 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 जरिया होता है, ये वाला जो टाइम होता है। और इस इस टाइम पे अगर आप सच में अपने आप से सही तरीके से अपना को रिप्लाई कर रहे हो, अपने को आंसर दे रहे हो, सही तरीके से अपने आप से बात कर रहे हो, लोगों से भाग रहे हो, ओके, अपने से नहीं भागना। अगर अपने से भी भाग गए तो फिर स्टोरी खत्म, स्टोरी में कुछ इंप्रूवमेंट नहीं होगा। अगर अपने आप से भागे, लोगों से भागना is good, ठीक है, क्योंकि हमारा मन नहीं है, क्योंकि वो कुछ कर लिया, अच्छा कर लिया, कुछ भी हो गया उसकी ज़िंदगी में, हम उससे भाग रहे हैं, it's okay. हम अगर अपने से भागने चालू हो गए तो फिर हमारे पास कुछ भी नहीं बचा, फिर जीरो हो गया, सब कुछ जीरो हो गया। तो मेरे को लगता है कि आ, आ, क्योंकि ये जिंदगी ये ज़िंदगी तो मिली है तो इसको तो जीना है, चाहे फिर आप दस बारह हज़ार की जॉब करो, चाहे पंद्रह हज़ार की जॉब करो, चाहे एक लाख की जॉब करो, ज़िंदगी को तो जीना ही है। ज़िंदगी को तो आप इग्नोर नहीं कर सकते। और ज़िंदगी एक बहुत मतलब one of the best thing है। मतलब एटलीस्ट ऐसा तो सिचुएशन नहीं है ना कि आपको आपको गड्ढा खोदना पड़ रहा है या आपको आपको एकदम तड़पना पड़ जा रहा है, दाल चावल के लिए भी तड़पना पड़ रहा है, एटलीस्ट ये सिचुएशन तो नहीं होगी ना। तो ऐसा नहीं है जो दुनिया दुनिया में करोड़ों लोग की ऐसी जिंदगी है ना, करोड़ों लोगों की ऐसी जिंदगी, मतलब आप कंपेयर इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि आप उतने डेप्थ तक लोगों को देखे नहीं हो, उतने परेशान नहीं देखो। अफ्रीका वगैरह जाओ, सीरिया वगैरह जाओ, तो उसको नहीं पता कल वो जिंदा रहेगा कि नहीं, कल कल उसको कुछ मिलेगा कि नहीं, कल उसको गोली मार दी जाए, नहीं पता सच में। आप तो इंडिया में रह रहे हो तो इतना वर्स्ट सिचुएशन नहीं है, है जॉब की पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन वर्स्ट सिचुएशन नहीं है जो दुनिया के बहुत जगह पे, यकीन मानिए, जो हम नहीं समझ सकते क्योंकि हम उस उस सिचुएशन में नहीं रहे, लोगों को उस सिचुएशन में नहीं देखे तो टफ होता है। तो डिप्रेस होके कुछ कुछ करना मेरे को लगता है कभी भी सॉल्यूशन नहीं है। एक एक प्यारा सा गिफ्ट मिले, भगवान ने हमको सही सलामत इस दुनिया में भेजे, इसी अपने आप में गिफ्ट है ऊपर वाले ने हमको। अब अब आप बोलोगे कि सर ऐश्वर्या राय ने बनाया, अब सलमान खान ने बनाया, अरे भैया अरबों अरबों लोगों में सौ दो सौ लोग वैसे दिखते हैं, छोड़ो ना, आप करोड़ों लोगों समान तो दिखते हो ना। आपको एक एक परफेक्ट तो बना के भेजा। परफेक्ट बोलने का मतलब है सब कुछ ठीक ठाक, सब कुछ ठीक ठाक, आप देख पाते हो, सुन पाते हो, समझ पाते हो, आपका दिमाग काम करता है, आपको आपको आ, मतलब ब्रेन वाला प्रॉब्लम नहीं है, आपकी बॉडी में से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आप, आप बेसिकली आप सब कुछ ठीक ठाक है। तो ये गिफ्ट है, ये गिफ्ट है। आप इस गिफ्ट को अच्छे से ना हैंडल नहीं कर पा रहे हो। अगर आपके पास कुछ कमी रहती, आप देख नहीं पाते, आप चल नहीं पाते, आप या सुन नहीं पाते, तो आप अंडरस्टैंड करते देखना कितना बड़ा गिफ्ट है। आप चल नहीं पाते, आप अंडरस्टैंड करते चलना कितना बड़ा गिफ्ट है। आप सुन नहीं पाते, आपको समझ आता कि सुनना कितना बड़ा गिफ्ट है। तो ओवरऑल सब कुछ ठीक है, एक जर्नी है और आपको फाइट करना है, आपकी जो वीकनेस है उस पर काम करना है और इस लाइफ को गिफ्ट समान समझ के आगे कैरी करना है। तो आप एकदम डिप्रेस होके कुछ डिसीजन लेने की नीड नहीं है। ऐसे समय में लोगों को अपने पे काम करना चाहिए और और एक नॉर्मल व्यक्ति अगर थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ कर ले, पूरी दुनियादारी छोड़ दे। हमारे साथ दुनियादारी इतनी जुड़ी हुई है कि हम उससे निकल नहीं पाते। चाहते, ऐसा नहीं कि चाहते नहीं है, चाहते हैं, निकल नहीं पाते। और क्यों नहीं निकल पाते उसका आंसर भी नहीं है हमारे पास। सच बात यह है कि हम चाहते जरूर है, हम चाहते जरूर है, रात को सोते समय सोचते हैं कि कल से जिंदगी की एक नई पटरी चालू करेंगे, लेकिन ये सालों से सोच रहे हैं लेकिन चालू नहीं हो पा रहा, क्योंकि चालू करना, तीन दिन जीना, सात दिन जीना, ऐसे करोड़ों अरबों लोग करते हैं। उसको सात साल जीना, उसको एग्जैक्टली तीन साल जीना सच में टफ है। इवन मेरे लिए भी टफ है। मेरे, मैं इतनी सारी बातें करता हूँ तो ऐसा नहीं है कि मैं कुछ बहुत ही, मैं भी एक आलसी व्यक्ति हूँ। कई बार अपने बिस्तर को जमाने में भी मेरे को लगता है कि एक तकिया यहाँ रखी है, दूसरी तकिया नहीं मन कर रहा है, मतलब मैं भी एक आलसी व्यक्ति हूँ, तो मैं जानता हूँ। हाँ ठीक है, मैं अपनी चीज़ों को बड़ा इंजॉय करता हूँ, तो अब मेरे को, आप मेरे को सक्सेसफुल ऐसे पर्सन समझते हैं, लेकिन मैं तो अपने आप को जानता हूँ ना। तो कुछ जगह में मैं भी बड़ा आलसी व्यक्ति हूँ, इतना इतना आलसी जो नॉर्मली लोग नहीं होते होंगे, मैं भी कुछ जगह पर ऐसा आलसी व्यक्ति हूँ। तो मैं अंडरस्टैंड करता हूँ कि कई बार हम चाहते हैं उससे निकलना, निकल नहीं पा रहे हैं, लेकिन जंजीरों को तो तोड़ना पड़ेगा यार, नहीं तो जंजीरें जकड़ते जाएगी। और क्या है, ये ये जो जकड़ते जाती है ये बहुत हद तक आप पे डोमिनेट कर जाएगा। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप इसको तोड़ ही ना पाए कभी, तोड़ना पड़ता है, तोड़ना पड़ेगा, निकलना पड़ेगा। तो आप अगर आप अकेला महसूस कर रहे हो, आपको लग रहा है, आप यकीन मानिए, थोड़ा सा मैं आपको एक देता हूँ। जब मैं बी करता था, जब मैं स्ट्रगल करता था, तो यकीन मानिए मेरे को मेरे को मनी वाइज बहुत प्रॉब्लम होता था। मेरे को दो चार कुछ पैसे पापा किसी को दिए हुए थे, तो उनसे मेरे को पैसे लाने के लिए भी बड़ा स्ट्रगल हो जाता था, उनसे लेने के लिए भी चार पाँच छः हज़ार रुपये लेने के लिए भी। यकीन मानिए मैं बहुत छोटी छोटी चीज़ों में बड़ा स्ट्रगल देखा हूँ। लोग वैसा रिस्पॉन्ड नहीं करते थे, मतलब इग्नोरेंस बहुत बार फील किया हूँ, किसी को बताया नहीं, किसी को बताया नहीं, इग्नोरेंस बहुत बार फील किया हूँ। मैं एक्सपेक्ट करता था किसी से कि वो मेरे को बाइक दे दे, लेकिन नहीं दिए। लेकिन मैं मैं मतलब कैसे कैसे समझाऊं, बहुत बार इग्नोरेंस फील किया हूं जिंदगी में। आज हर व्यक्ति मेरे साथ मिलना चाहता है, मैसेज में बात करना चाहता है, दिन भर मेरे को सिर्फ कॉल रहते हैं, दिन भर। मेरे पास इतना मैं बिजी हूं कि नहीं उठा पाता हूं। बड़े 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 बिजनेसमैन में से दोस्ती करना चाहते हैं, वो अपनी पार्टियों में चाहते कि मैं वहां प्रेजेंट रहूं। इतने सारे लोग अपनी मैरिज में मैं चाहते, लेकिन मैं चाह के भी नहीं कर पाता क्योंकि मेरी प्रायोरिटी कुछ है ज़िंदगी की, तो मैं कई बार नहीं हो पाता, बड़े बड़े लोगों से नहीं मिल पाता हूँ, मतलब अच्छे, मतलब कैसे समझाऊँ। तो एक ज़माना था जहाँ पे मैं एक इग्नोरेंस वाला पर्सन था। तो इस दुनिया में ना लोग सक्सेसफुल व्यक्ति को देखने का नज़रिया चेंज हो जाता है। एक नॉर्मल व्यक्ति को लोग, अगर आप किसी के काम के नहीं हो तो आप बहुत इंपॉर्टेंट नहीं हो, मतलब सच्चाई है। जब आप उसके काम के नहीं हो तो वो आपको वैल्यू किस लिए देगा? क्वेश्चन तो यही है ना, आपको वो वैल्यू किस लिए देगा? मतलब मतलब क्वेश्चन ये है कि कोई किसी का है क्या? तो तो आप किसी से मांगो मत, आप किसी से इंपॉर्टेंस मत मांगो, ये भीख मांगने समान होता है। इंपॉर्टेंस मांग रहे हो, क्रिएट करो। लोग आपके साथ पांच मिनट बात करके फील करें। और हर बार अमीर व्यक्ति होना जरूरी नहीं होता, कई बार अपनी बातों से स्ट्रांग होना होता है, अपने नॉलेज से स्ट्रांग होना होता है। इतने टाइप का जिंदगी में नॉलेज है, आप नॉलेज गेन करो। आपसे कोई तीन मिनट मिले तो इंप्रेस हो जाए आपके आपकी बातों से, आपके नॉलेज से। हर बार थोड़ी सा पैसा लेके ऐसा घूमते घूम घूमते रहना होता है, देख भाई मेरे पास पैसा है, थोड़े से लोग भागेंगे पैसे के पीछे। आपको कई बार अलग अलग तरीके से करना होता है, अपनी अपनी अपना क्रिएट करना होता है, नहीं तो फिर मजा नहीं है, मतलब फिर कम मजा फील होता है इस दुनिया में, क्योंकि सोसाइटी ऐसी है। हम सोसाइटी को चेंज कर सकते हैं नहीं, सिर्फ हम एक ही चेंज कर सकते हैं, खुद को। उसके सिवा कुछ हमारे कंट्रोल में नहीं है, कुछ भी हमारे कंट्रोल में नहीं है। हम अपने पापा का थॉट चेंज नहीं कर सकते, हम अपने भाई का थॉट चेंज नहीं कर सकते, हम अपनी मम्मी का थॉट चेंज नहीं कर सकते। यकीन मानिए, जनरेशन गैप बढ़ता है तो हम अपने पापा मम्मी के थॉट को चेंज नहीं कर सकते, तो आप सोसाइटी के थॉट को चेंज कर पाओगे? ये तो इम्पॉसिबल चीज़ है। एक ही चीज़ है आपके पास सिर्फ कंट्रोल में, आप। अगर आप आप, आप खुद को भी चेंज नहीं कर पाए तो फिर आपके हाथ में कुछ भी नहीं, कुछ भी कंट्रोल में नहीं है, फिर आप कुछ भी कंट्रोल नहीं कर सकते हो। तो आपको अपने आप को कंट्रोल करना चाहिए, ऐसा मेरे को लगता है। ठीक है, I hope आप इस लाइफ को एक अच्छा गिफ्ट मानते होंगे। तो ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि लाइफ को आप एक गिफ्ट मानते हो कि नहीं। आप लाइफ के साथ फाइट कीजिए, हारे या जीते कोई प्रॉब्लम नहीं, फाइट करते रहिए ज़िंदगी को बेटर बनाने के लिए। ठीक है, चलो ऐसे मैं बात करते रहूँगा। Okay, thank you very much, love you all.